हेलो दोस्तों, zebra classes में फिर से आपका एक बार स्वागत है। और आज मैं लेके आया हूँ 25 प्लस क्वेश्चंस आवर्त सारणी के बारे में। periodic table जो है बार बार एग्जामिनेशन में इसका क्वेश्चन पूछा जाता है, जो लड़कों को कंफ्यूज करता है। और जो जितना भी मैं आज मैं 25 प्लस क्वेश्चन लाया हूँ वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ऑल ओवर एग्जामिनेशन के लिए, एक से दो क्वेश्चन दे ही देता है। तो आइए दोस्तों, पहले यहाँ periodic table देख लेते हैं कुछ। यहाँ मैंने periodic table लगाया है, यहाँ आप देख लीजिए हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, ज़्यादातर आपको 30 तक ही याद करना मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है जिंक तक याद करने का, जिंक जो होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। और इसमें आप याद रख सकते हैं आवर्त और पीरियड के बारे में। तो वही मैं जितना भी इसका आवर्त और पीरियड के से रिलेटेड या परमाणु संख्या, परमाणु द्रव्यमान या रेडियस के जितना भी टोटल क्वेश्चन देता है दोस्तों एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, वही मैं नीचे सेट कर रहा हूँ। तो आइए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ये देख लीजिए, बड़ा कर दे रहा हूँ मैं। सबसे पहला क्वेश्चन है मेरा, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? जो एलिमेंट है उसका सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो ये करने वाले कौन थे दोस्तों? लोथर मेयर, न्यूलैंड्स, मेंडलीफ या डोबेनर। तो डोबेरन, डोबेनर ने किया था। नेक्स्ट, तत्वों के वर्गीकरण से, वर्गीकरण से संबंधित वृक्क का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? त्रिक का नियम, जो तीसरा नियम है, त्रिक का नियम प्रतिपादन किसने किया था दोस्तों? लोथर मेयर, डोबेरेनर, मेंडलीफ या न्यूलैंड्स ने। तो किसने किया था दोस्तों? ये किया था, ये भी डोबेनर ने, डोबरेनर ने। नेक्स्ट, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? अष्टक नियम का किसने प्रतिपादन किया था दोस्तों? ये किए थे डो, ड्रामा ने, डोबेरेनर, डोबेरेनर ने, न्यूलैंड्स ने या मेंडलीफ ने। ये किसने किया था दोस्तों? ये किया था आपको मेंडलीफ ने। नेक्स्ट, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? आवर्त सारणी का जो निर्माण है दोस्तों वो किस वैज्ञानिक ने किया था? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको टिक कर लीजिए, ये वीवीआई है। तो इसका जो है दोस्तों ए नंबर, मेंडलीफ। नेक्स्ट, आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? जो आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? न्यूलैंड्स ने, डोबेरनर ने, मेंडलीफ ने या मोजले ने। तो आधुनिक, आधुनिक का जो है वो किसने किया था? मोजले ने। नेक्स्ट, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? परमाणु द्रव्यमान, परमाणु संख्या, परमाणु आइटम, परमाणु घनत्व। तो ये क्या है दोस्तों? मेंडलीफ का जो आवर्त सारणी है वो किस पे डिपेंड था? तो ये जो डिपेंड था परमाणु द्रव्यमान पे डिपेंड था, पहले द्रव्यमान पे डिपेंड था, उसके बाद संख्या आया था। नेक्स्ट, अब है आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो ये तो एग्जैक्ट होना चाहिए परमाणु संख्या, बी नंबर आंसर। नेक्स्ट, अब है आधुनिक आवर्त सारणी में वर्ग की कुल संख्या कितना है? वर्ग जो इस तरह से दिखा है दोस्तों आपको, ऊपर से नीचे की ओर जाते हुए वर्गों की संख्या किस तरह से है और कितना है दोस्तों? ये सात, नौ, सिक्सटीन या एटीन। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा एटीन, ये होगा वर्ग। अब है आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की कुल संख्या कितनी है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पाँच, सात, नौ या सोलह। तो इसका सेवन है दोस्तों। जितना भी इस तरह से आएगा ये उसको बोलते हैं आवर्त, और जितना इस तरह से आएगा उसको बोलते हैं वर्ग। नेक्स्ट, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों की व्यवस्था किया जाता है, व्यवस्थित किया जाता है घटते हुए परमाणु भार में, बढ़ते हुए परमाणु भार में, बढ़ते हुए परमाणु आयतन में, बढ़ते हुए परमाणु संख्या में। तो किसके आधार पर किया गया है दोस्तों? परमाणु संख्या पे, डी नंबर आंसर। नेक्स्ट, किस वर्ग के तत्वों को पक्का यानी सिक्का धातु कहा जाता है? सॉरी, सिक्का धातु वन, एलेवन, ट्वेल्व या फोर्टीन को। तो किस वर्ग के तत्व को कहा जाता है दोस्तों? ये कहा जाता है एलेवन, जो एलेवन ग्रुप वर्ग है उसको कहा जाता है सिक्का धातु। अब ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, शून्य शून्य समूह में, यहाँ सॉरी शून्य नहीं होगा, शून्य हो जाएगा दोस्तों, शून्य मतलब जीरो, जीरो, जीरो समूह में रखे गए तत्व किस नाम से जाने जाते हैं? हैलोजन, क्षार धातु, क्षारीय मृदा या निष्क्रिय तत्व। तो किस नाम से जाने जाते हैं दोस्तों? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका टिक आउट कर लिए, निष्क्रिय तत्व। और जो हैलोजन होते हैं वो सेवनटीन होता है, सेवनटीन वर्ग का। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? सर्वाधिक विद्युत विद्युत ऋणात्मक कौन सा तत्व है दोस्तों? वो है आपका ऑक्सीजन, फ्लोरीन, सोडियम या क्लोरीन। तो फ्लोरीन है, B number answer, B number answer. Next, आवर्त में बाएं से दाएँ जाने पर इलेक्ट्रॉन प्रति में क्या परिवर्तन होता है? बढ़ती है, घटती है, अपरिवर्तित रहती है या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा? घटती है। नेक्स्ट, आवर्त सारणी को कितने ब्लॉक में बांटा गया है? आवर्त सारणी को कितने ब्लॉक में बांटा गया है? तो एक, दो, तीन या चार। तो इसको कितने ब्लॉक में बांटा? चार ब्लॉक में। इसका क्या क्या है? K, L, M, N total. Next, किस वर्ग के तत्वों को मृदा मुद्रा धातु कहते हैं? One A, two A, B या थ्री ए। तो किस वर्ग के तत्व को मुद्रा धातु कहा जाता है दोस्तों? तो बी वाले को। सी नंबर आंसर हो जाएगा इसका, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, सी। नेक्स्ट सेवनटीन, आधुनिक आवर्त सारणी की को किस समूह में केवल सात तत्व है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक, दो, तीन या चार। तो आधुनिक आवर्त सारणी है उसको किसके समूह में सिर्फ सेवन, सेवन एलिमेंट्स ही है। तो वन में है, टू में है, थ्री में या फोर में है। तो किसमें है दोस्तों? आपको तो मालूम ही होगा, वन में है।
एक में। फर्स्ट वाला जो है उसमें सेवन ही एलिमेंट्स है। नेक्स्ट, किस वर्ग के तत्वों को अयस्क बनाने वाले तत्व कह, कहते हैं? अयस्क बनाने वाले तत्व कहते हैं किस वर्ग का? Five A, six A, seven A या फोर ए? तो किसको कहा जाता है दोस्तों? ये होता है सिक्स ए को, अयस्क मतलब ओर्स। किस वर्ग के तत्वों की संयोजकता दो होती है? दो। संयोजकता जो है वो टू होता है। टू किसका होता है दोस्तों? ये देखिए, one A, two A, three A, four A. तो ये किसका होता है दोस्तों? टू ए का। B number answer. नेक्स्ट, सबसे हल्का तत्व है हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम या सोडियम। सबसे हल्का तत्व कौन सा है दोस्तों? ये है हाइड्रोजन। नेक्स्ट, आधुनिक आवर्त सारणी के पांचवें आवर्त में कितने तत्व हैं? दो, आठ, अठारह या छत्तीस? तो ये कितना है दोस्तों? अठारह। पांचवा पूछा है तो पांचवा में कितना है? अठारह। नेक्स्ट, आधुनिक आवर्त सारणी के सत्रह वर्ग को क्या कहा जाता है? हैलोजन, अक्रिय गैस, क्षार धातु या कैल्कोजन? तो इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? इसको कहा जाता है हैलोजन। अक्रिय गैस तो आप जान ही रहे हैं। एटीन्थ, आवर्त सारणी के छठे आवर्त में कुल कितने तत्व होते हैं? आठ, अठारह, बत्तीस या दो? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको बीबीआई मार लिया दोस्तों। इसमें होता है पैंतीस, बत्तीस और पाँच में कितना था? अठारह। नेक्स्ट, न्यूलैंड्स के समय ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी थी? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। न्यूलैंड्स जब था उस समय उसको ज्ञात तत्वों की संख्या कितना था दोस्तों? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप टिक आउट कर लीजिए। इसका है फिफ्टी सिक्स न्यूलैंड्स के समय। अब मेंडलीफ आ गया। मेंडलीफ के समय ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी थी दोस्तों? बावन, छप्पन, तिरपन या बहत्तर। तो उस समय कितना था? Sixty three. नेक्स्ट, अक्रिय गैसों की संख्या कितनी है? One, two, four, six. तो अक्रिय गैसों की संख्या जो है वो कितनी है दोस्तों? होना चाहिए इसमें सिक्स, डी नंबर आंसर। अब है लास्ट और अंतिम क्वेश्चन दोस्तों, अगर मेरा आपको समझाना बहुत ही अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं टॉपिक बाय टॉपिक करके टोटल pdf आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और टोटल समझाऊंगा। सत्ताईस, आर्गन की खोज किसने की थी? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आर्गन की खोज किसने की थी? तो किसने किया दोस्तों? रैमजे, लोकियर, रैले या सीले ने? तो रैमजे ने किया था। थैंक यू दोस्तों।